ओके माइटी स्टूडेंट्स चलते हैं हम ज़रा देखते हैं कि यही काम हम SQL QUERY से कैसे करा सकते हैं तो इसी कोड में मैं थोड़ा सा चेंज करूंगा Context.students इसे समाम स्टूडेंट्स के रिकॉर्ड आ रहे ते मैं यहां पर SQL QUERY लगाके Select hysteric from student where student id is equal to 1001 तो इसे 1001 का record उटके आना चाहिए SQL QUERY के THROUGH मैं कोई भी QUERY लिख सकता हूं where के clause मैं लगा सकता हूं तो देखते हैं कौन सा record उटके आ रहा है तो 1001 का record उटके आ रहा है यह इसको मैं एक मैथड बना दी तो बाद मुआ है तो इसको मैं एक अलग मैथड बना देता हूं